Hi friends, welcome to Mala cooking. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बिना कंडेंस मिल्क, बिना दूध, बिना मावा के बनने वाले बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी की रेसिपी। वो है Gajar ki barfi, जो खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। और ये बनाने में किसी भी कंडेंस मिल्क, दूध या किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। ये ऐसे ही बहुत ही कम समय में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे आप नए हैं तो रेड वाले बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ऑरेंज Gajar लिया है, आप रेड वाले Gajar भी ले सकते हैं। तो इसे इस तरह से पहले थोड़ा छील देंगे, इस तरह से हम सारे को कर लेंगे और इसे कट कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से सारे को कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे सारे को मैंने कर लिया है। इसे हमें मिक्सर में पीस लेना है। तो इस तरह से हम डाल के पीस लेंगे। तो ये देखिए पूरा बारीक पीस है। इसी तरह से बाकी सारे भी हम पीस लेंगे। अब गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें डालेंगे घी। अब इसे डालेंगे पूरी अच्छी तरह से इसे हमें भूनना है। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे हम भूनेंगे। और ये इसके अंदर के पानी जब तक सूख ना जाए तब तक हमें इसे भूनना है। तो देखिए इस तरह से मैंने 10 मिनट तक इसे भुना है और भुनने के बाद कुछ इस तरह के जब हो जाएंगे, एक डो के जैसे इसके पानी अंदर के पानी सारे सूख जाएंगे, उस समय तक इसे हमें भुनना है। तो अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी मैं इसमें एक बाटी डाल रही हूँ।
और इसे मिक्स करेंगे। देखिए हमारी चीनी घुल चुकी है इसके अंदर। और चीनी जब घुल जाए तब भी कुछ देर तक इसे चलाना है कि जब तक ये जमने की कंडीशन में ना आ जाए। तो इसमें मैं डालूँगी बादाम का पाउडर।
और इसे हम मिक्स कर देंगे और हमारा ये डो एकदम जमने के लिए रेडी है। तो इसे जमाने के लिए यहाँ पे मैंने एक सिल्वर पेपर लिया, इसे ऑयल से मैंने चिकना कर लिया है। उस पर इस तरह से रख के इसे हम जल्दी जल्दी फैला देंगे इस तरह से। इस तरह से देखिए मैंने चरकोर फैला दिया है और इस तरह से हम करके इसके कॉर्नर को भी बराबर कर सकते हैं। दोनों साइड लेके हम इस तरह से इसके साइड के हम बराबर कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम अच्छे से फैल चुका है। तो इसके ऊपर ये बादाम का पाउडर लगा देंगे और इसे हम रूम टेम्परेचर पे ये ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमारा ये ठंडा हो चुका है। तब इसे हम खोल लेंगे। तो देखिए ये बहुत ही अच्छे से जम चुका है। तो अब इन्हें हम कट कर लेंगे। तो आप इसे अपने मनपसंद हिसाब से कट कर सकते हैं। मैं इसे चरखोर शेप में कट कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने सारे को कट कर लिया है और ये बचे हुए बादाम के पाउडर हैं, तो उनमें इसे हम इसे इस तरह से कर देंगे। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट है। इस बर्फ़ी को आप व्रत में भी खा सकते हैं। इसमें से कोई भी चीज़ नहीं मिली है जो आप व्रत में नहीं खाते हैं। ये सारे चीज़ ऐसी हैं जो आप व्रत में भी खा सकते हैं। तो आप इसे व्रत के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह की बर्फ़ी बना के खा सकते हैं। तो इस तरह से सारे मैंने कर लिया है और ये बर्फ़ी खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद हमारे साथ शेयर कीजिएगा कि इस तरह की Gajar ki barfi बनाने की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी।